तो बाइस आज का टॉपिक है कांस्ट्रक्शन कांस्ट्रक्शन जो वन आप दर इस चैप्टर है क्या स्टैन मैट की बुप का और ये चैप्टर है बुप का लावन को आज इसको डिसक्रस करें गें घिम कांश्ट्रक्शन में पोस्टिंट आसे प्पावल करेंगे और इसका एक पॉणन पोचे जाता है वहें डीविजन ओफ लाइन स्टैन्मेंट इसलाइन को डिवाइड करना हैकूछ रेशियों है Suppose एक लाइन है AB जिसे हमें डिवाइड करना है by ratio 2 and 3 2 by 3 ratio में डिवाइड करना है तो इसे कैसे करेंगे? सबसे पहले हमें करना है एक लाइन ड्रो करनी है और कोई इक लाइन है AB जिसकी लाइन कितनी है? लाइन है 10 cm क्या है? 10 cm सो पहले एक लाइन ड्रो करेंगे कितने मीटर की? 10 cm यह हमाली है लाइन AB फिर पॉइंट ए से हम एक रे ड्रो करेंगे रे इसकी लाइन कुछ भी हो सकती है तो इस रे रे रो करेंगे रोलर लेंगे रोलर से ही हम दिखाना पड़ेगा कितने है यह अगर इससे कोई टोटल करेंगे रिश्यो कितना रहेगा? टू प्लस थ्री तो हमें 5 पर मारने है फाइट रूलर से ऐसे मारने है एक दो तीन चार पांच नाव इसका नाम देते है एवन, एटू, एट्री, एफोर, एड़ एफाइट उसके बाद जो यह लाज़ पॉइंट है एवन, एफाइट इसको हम मिला देंगे बीज़ी और जो यह एंगल पीड होगा यह एंगल पीड होगा इसका हम प्रकार्स ना प्लेने है एसे रखे नाप ले लेंगे यह कुछ ऐसा आएगा उसी की एंगल की नाप से हम यहां से एक बाद प्रूम आएगे कुछ ऐसा अगर आप कंपास से करोगे तो फर्ट प्रक्रेक लिए आएगा अगर देना पड़ेगा इन दोनों को मिला देना है और जो यह एंगल होगा इसका रिसका सेम हो यूँकि अगर दो लाइन पर्लेल होगी तो वह जो एंगल क्रेट कर रही होगी उसके एंगल भी एकोल होगे तब हम इसे पर्लेल लाइन कर सकते हैं अगर हम ऐसी गयास करके पर्ला लाइन कीछेंगे पुछ एक-दो डिपी से एंगल से जो पर्ला लाइन होगी इसलिह हमें परकार से नाप लेना है एंगल और लाइन के बाद यह कट माने इससे इतम पपेक्ट करला लाइन केड होगे और यह जो अब रीश्य होगा हमारा यह क्या होगा इसी का इसा यह जो यूज करके हम ऐसी टू बाइ या थी वेश्यों में इस लाइन को डिवाइब कर सकते हैं तो इससे एक और अल्टनेटिव मेथट है तो उसे यूज करते हैं सब्सक्राइब करते हैं 10cm की कि अधिया यह एक और राइन रेट ड्रोव करते हैं कोई लैंट ज़रूरी नहीं किसी लैंट हो अप्र रखना है हमें इसमें से कोई रैंडल ली किसी वी एंगल का परताव लेना है और उसे किसी लैंट परताव लेना उसे ख़़मार में एक दो कि दो हो गया उसके बाद हमें इसी की पैरल लाइन माप कर लेते हैं यह भी एक्स हमें एक्स के पैरले लेंट की चाहिए तो पैरले लेंट की चाहिए पहले वाले कुस्टन हम देखा था इस एंगल का नाप लेना है प्रकार से और उसके बाद यहां से हमें प्रकार से कव बनाना है ऐसे हुन गया इस एक प्रकार से हमें फिर प्रकार से एक कव माडम है ऐसे विदाना है चाहिए और यहां आभी हमें जाए यहां दो मेरे तनाती मां थीम आँए टीम से नक्से मरें नहीं कर दिखें़ बाद कि लेंगेंग है यह हमारे फ्री हो गया इसे मानीग हम भी वन व B2 and B3, यह मानिए हम A1 and A2, क्योंकि हमें 2 और 3 एच्व में डिवाइड देना है, तो हमें एक दना पड़ेगा, A2 को B3 से मिला देना है, तो जिस पॉइंट पर यह इंटरसेक्ट करेगा AB को, वो ही हमारा डिवाइड देगा इस लैंग, इस AB को 2 by 3 एच्व में, तो यह दो में सब्सक्राइड में सब्सक्राइड है, अगर आपके यूज करोगे, इसमें कुछ नहीं करना है, इसकी एंगल क्रीट कर रहा है, इसकी लैंग नापनी है परकार से, और उसी एंगल से हमें इसकी पैदला लैंग कीशनी है, AX के, जो BY होदी हमारे, यह पीज ही ह AX प्रकार से हमने जगरा, माक प्रकार से हमने, का हमारा इस लाइन पे, A1, A2, और उसी के पैदलर हमने दूसरी लैंग कीशी इस एंगल की नाप लेगे, क्योंकि यह एंगल हुगा, XAB इक्वाल टू ABY, तो हमें ऐसे लाइन करनी है, और यह तो इस लाइन को डिवाइड पूछे जाता है, तीशा टॉपिक है, it to construct a triangle similar to a given triangle as per a given scalar factor, तो हमें एक triangle given होगा, और उसी के similar एक और triangle प्रेट रना पढ़ाएगा, लेकिन जो उसकी वो होगी, dimension होगी, वो तो की different होगी, लेकिन दोनों एक इस लिवाइन ट्रेंगल होगी, तो क्योंकि वो कैसे देखते है a, b, c, तो हमें जागरना है, suppose हमार कोई triangle a, b, c है, हमें a को ट्रेंगल प्रेट करना है, जिसकी side, a, b, c की side की 3 by 4 times हो, suppose अगर a, b है, 4 cm, तो जो नए triangle होगा, a dash, 3 dash क्या होगा, 3 by 4 multiply 4, तो यह कितना होगा, 3, तो a dash और b dash कितना होगा, 3, तो हमें कुछ ऐसा triangle क्रेट करना है, इसके प्रेसिमलर टू, कि जिसकी length, 3 by 4 times हो, a, b की sides के, सारी sides के, तो कैसे करेंगे, बहुत इसी है, suppose कोई triangle है, a, b, c, यह a, b, c है, क्योंगी यह 3 by 4 है, तो 3 by 4 बन से कम है, जो triangle क्रेट होगा, वो a, b, c से छोटे ही होगा, बड़ा ही होगा, तो कैसे जाएंगे, अपोली a, b, c है हमारा, उसके बाद के रहना है, उसके बाद आपको रहना है, एक rate, rate, rate करनी है, b से, ज़रूरी नहीं हो, पाइला लोकिसी से, और इसका नाम देंगे है, हम, x, now, जो fraction होगा, उसका हमें maximum count देना है, तो इन दो, तिन दो, मैक्सिम को होगा है, max of 3 and 4 क्या होगा, 4, तो हमें एक प्रकाप लेना है, कोई भी rate of length था, उसके बाद हमें कव माने है, 4, 1, 2, 3, 4, इसके बाद हमें इसका नाम देना है, V1, V2, V3, V4, and then हमें V4 को मिला देना है, C से, तो यह एंगल कीट करेगा, उसके रहा है, क्योंग रिश्यो है, 3 और 4, तो हमें इसके करना पड़ेगा, परल्लाम चीखिंगे कैंई ठना करता है, हमें अपतल आपना पड़ता है, अंगल का मान पकुल्ठ लेंगे, उसके बाद हम तक यहां से, कर्फ बनाएं हमें से, ऐसे, उसके बाद हम लेंगे यहां से, इस पॉंट से, इस पॉइंट से फिर एक और काट मारेंगे तो यह कुछ एंगल लाइन वाई नियुक्रीड हो जाएगी अगर आप पर काट दो रहे होते हम परफेक्ट प्रीड होगी लाइन है कि हमें पॉइंत में दिवाइट करना है उसके बाद हमें बस को डिवाइट करना है उसके बाद हमें यहां से प्रकार से एक फिक आफ बनायेंगे उसके बाद यहां से उसे यहां से कट करेंगे तो जो यह चैबलन है इसके फाल ऑफ से करोगे तो यह इदिक्ट वह बिद्ध होगी ते लाइन कुछ आशे होगी और जो इसकी length होगी A-B की वो A-B के 3x4 होगी और इस तरह हम इसका corresponding triangle with a similar triangle create कर सकते हैं So guys I hope you understand this topic very clearly और आपको को doubt है तो आप Please comment do in comment section and और आपको उसके पात ही रगना है इसके सारे steps आपको यहां लिख देना राम सी आपको full mark पे लेंगे 5 के 5 mark पे लेंगे कि यह 5 नम्र पोश्चिन पूछ रजाता है हमेसा exam में क्योंकि मैंने इसे marker से बना है अगर आप इसे से बनाएंगी कोपे में आउगे ruler से और क्लिरली विम्लाओं थैंक यू